कि तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं है। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें, मेरे कमरे में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं है। अब कुछ नहीं है, उसके आने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं चाहता भी नहीं हूँ कि वो आए मेरी ज़िंदगी में। उसे पता किस बात का डर लगता है, कोई एक दिन मेरी ज़िंदगी में ऐसा आएगा कि मैं मूव ऑन हो जाऊँगा उससे, और वो दिन बहुत ख़राब होगा मेरे लिए। बात करके, और उस फ्रेंड ने मुझे बताया नहीं कि इसने मेरे से बात करी है, उसने उसे प्लीज़ करके उससे बात करके दिल्ली आ गई। और एक कैफ़े में मेरे दोस्त ने मेरे को बुलाया और मैं वहाँ बैठा और मेरा दोस्त नहीं आया, वो लड़की आ गई, वो मेरे सामने बैठ गई।
तो ऐसा क्या हुआ लाइफ में जो शेरो शायरी में आ गए, दिल टूटा या धोखा मिला जो इंस्टाग्राम पे आ गए, और करते हैं हम आपका बहुत बहुत स्वागत जो आप हमारे चैनल Be You पे आ गए।
हम्म। हम्म। अरे भाई, ये तो आपने भी शायरी कर दी, मतलब ये मुझे लगता है संगत का असर आ गया आप पे भी।
है ना भाई, आना ही था, मतलब आपने जो दिल टूटी शायरी इतनी सारी बना रखी है ना, तो उसका आज राज ना खुल के रहेगा आज है।
हाँ।
तो चलो पॉडकास्ट स्टार्ट करते हैं, और मैं चाहूंगा जनता को थोड़ा सा एक बार अपने बारे में बता दो, वो आज वो किसको सुनने जा रहे हैं।
ये बिल्कुल, मेरा नाम है Mukul Sharma और जो लोग मुझे जानते हैं मेरी शायरी की वजह से जानते हैं, और जो नहीं जानते हैं वो जानते नहीं हैं।
<laughs> तो उनको हम जनवा देते हैं ना आज।
तो और उनको मैं उनको मैं कहीं ना कहीं दिख जाऊंगा या सुनता हुआ कहता हुआ नज़र आ जाऊंगा।
हाँ।
और परम भाई से मिले आज, परम भाई को भी शेर व शायरी सुनाएंगे आज।
तो मैं कहता हूँ एक काम करते हैं, इस पॉडकास्ट की शुरुआत ना एक शायरी से ही कर देते हैं। तो सुना दो कुछ आज तड़कता भड़कता, और जनता मतलब आज ना कमेंट बॉक्स में जाके वाह वाह ही आनी चाहिए आज।
बिल्कुल <laughs>
हाँ
आ, एक शेर है, लिखा था कि वो दिन किस दिन के बाद में आएगा, जिस दिन के बाद में तू किसी की बात में नहीं आएगा।
वाह,
मैं रातों में जागता हूँ और मसला ये है कि मेरा महबूब मासूम है, रात को घर से बाहर नहीं आएगा।
क्या बात है,
दिल में उसकी तस्वीर कील से गड़ी हुई है, दिल में उसकी तस्वीर कील से गड़ी हुई है, तस्वीर निकल जाएगी निशान नहीं जाएगा।
उफ,
राख बसती है जलने के बाद में, और कौन पागल है जो राख से दिल लगाएगा।
ओए होए <laughs> भाई साहब गजब गजब गजब।
तो हम तो राख है हम तो।
ये जो इतने डीप थॉट आते हैं, अब शायर दो तरह के होते हैं, एक शायरी वो होती है जो कि दिल फेंक होते हैं, एक शायर वो होते हैं दिल जले होते हैं।
हम्म। हम्म।
आपकी कौन सी कैटेगरी है?
हम ना दिल फेंके ना दिल जले हैं, हम किसी की मोहब्बत में हैं और किसी की मोहब्बत में काफ़ी उम्र गुजरी है, ऐसे ज़्यादा उम्र नहीं है, चौबीस साल का ही हूँ, पर जितनी भी उम्र गुजरी है किसी की मोहब्बत में गुजरी है, और ऐसा लगता है कि आगे की जो गुजरेगी वो भी मोहब्बत में ही गुजरेगी।
ओ भाई साहब, मतलब क्या लाइनें हैं भाई। हाँ तो भाई ये स्कूल का, इस अगर मैं स्कूल टाइमिंग की बात करूं तो शेरो शायरी तब से ही कर रहे हो?
बस ये सब। हम्म हम्म। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं बहुत ही अलग टाइप का इंसान हूँ, शायरी से अलग, बहुत मस्ती करने वाला और बहुत पार्टीज़ करने वाला, बहुत बहुत कुछ करने वाला, जो मैं एज अ शायर लोग एक्सपेक्ट नहीं करेंगे मैं कि मैं वो सब करता हूँ, बट मैं वो सब भी करता हूँ। पर ये जो जॉनर मुझे मिला, ये मैं लिखा करता था पहले, शायरी नहीं लिखता था, मैं लिखा करता था चीज़ें, अपने लिए लिखा करता था।
ओके।
फिर सुनाना स्टार्ट करा मैंने कॉलेज के फर्स्ट ईयर से, धीरे धीरे करके लोगों को सुनाना शुरू करा। तो हम फ्लैट पर कुछ अट्ठारह लड़के रहते थे और थ्री बी एच के फ्लैट में, मैं देहरादून से पढ़ा हूँ ग्राफिक एरा से।
ओके।
तो हम सब लड़के बैठ के शाम को एक माहौल इकट्ठा कर देते थे, एक चेयर लगा देते मेरी, मैं बैठ जाया करता था, सब शायरी सुना करते थे और जो भी उनके अपने अपने काम हुआ करते थे वो शुरू कर दिया करते थे वो सबका अपना अपना है।
हम्म हम्म।
तो ऐसे करके दोस्तों ने शुरुआत करवाई और सोचा तो कभी भी नहीं था कि शायर बनूंगा, कभी नहीं सोचा ज़िंदगी में कि शायर बनूंगा। मेरे जैसा इंसान शायर, अगर मैं शायर बन सकता हूँ ना तो कोई इंसान ज़िंदगी में कुछ भी कर सकता है, क्योंकि मैं मैं नहीं मान सकता कि मैं शायर हूँ, आज भी नहीं मानता हूँ कि मैं शायर हूँ।
तो पहले लिखते क्या थे आप?
मैं पहले कुछ पहले मैं इंग्लिश में लिखा करता था।
ओ भाई।
वो इंग्लिश गाने, वो वो टाइम था ना कि एकॉन वेकॉन सुनते थे, इंग्लिश में फीलिंग्स लिखा करता था।
हाँ। <laughs> करेक्ट। राइट।
फिर मुझे ना ये <clears throat> मतलब ये एहसास हुआ कि आप ना अपनी फीलिंग्स को इंग्लिश में ना जस्टिफाई नहीं कर सकते आप, है ना।
प्यार तो यार हिंदी में ही पता लगता है।
अब आप आप इंग्लिश में क्या बोलते हो? लव कैसे बोला आपने? बोलना एक बार।
लव।
मोहब्बत, है ना, है ना अंदर से एक
ओ हो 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 हो। तो मोहब्बत क्या है?
मेरे लिए, या देखो सबका अपना पर्सपेक्टिव है।
बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे लगता है मेरे लिए मोहब्बत यह है कि दुनिया ना ये चाहती है कि लोग उन्हें चाहें, है ना। आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हो, आप चाहते हो कि वो आपको प्यार करे, चाहना नहीं चाहते लोग, चाहते हैं कि उन्हें कोई चाहे, चाहे जाना चाहते हैं, चाहना नहीं चाहते।
करेक्ट।
तो मोहब्बत मेरे लिए है किसी को चाहना, वो मुझे, वो मुझसे मोहब्बत करे ना करे, ये उसका पर्सपेक्टिव है। मेरा यह है कि मैं अगर किसी से मोहब्बत करता हूँ तो मैं उसे चाहूँगा उस आखिरी हद तक जहाँ तक मैं चाह सकता हूँ, है ना। समुंदर के उस किनारे तक, आसमान की उस ऊंचाई तक, धरती के उस तल तक, वहाँ तक चाहूँगा जहाँ तक मेरी औकात होगी। वो मेरी मोहब्बत है। मेरे लिए मोहब्बत यही है।
क्या बात है यार।
कुछ लोग पागलपन भी कहते हैं इसको।
मैंने बट मोहब्बत और पागलपन में क्या अंतर है?
मोहब्बत और पागलपन में सिर्फ इतना फ़र्क है कि जिस जब इंसान को मोहब्बत हो जाती है ना तो वो मोहब्बत में है, और जहाँ इंसान की मोहब्बत उसके हाथ से निकल जाती है, बस फिर वो पागलपन का रास्ता शुरू वहीं से है।
और मुझे लगता है उस पागलपन के बाद आई थिंक शायर आते हैं।
हाँ मतलब हाँ, ये रास्ता तो वही है, रास्ता वही है, मतलब मंजिल तो पागल, मंजिल तो है ही शायर बनना। जो रास्ता है वो मोहब्बत से शुरू होके पागलपन, तन्हाई और उन सब कुसुम रातों से निकलता है जहाँ पे आदमी अकेला बैठता है ना, वो तन्हा रातें वो बनाती है आदमी को शायर।
तो भाई का दिल वैसे देखो होता है ना कि प्यार में बहुतों के दिल टूटे हैं, और जो आप लोग पॉडकास्ट देख रहे होगे तो बहुतों के, समझ रहे हो रिलेशन
हाँ, सबके ही टूटे। हाँ, मेरे को जो सुनते हैं, जो लोग मुझे सुनने के लिए इस पॉडकास्ट पर आए होंगे, उनका तो पक्का टूटा होगा दिल।
है ना। आपका टूटा है?
हाँ, किसका नहीं टूटा आप बताओ इस दुनिया में।
तो नहीं होता है ना कि शायर मैं तब बना जब मेरा दिल टूटा, डीप थॉट भी तभी आते हैं।
हाँ, मुझे लगता है कि जब आप परम भाई किसी चीज़ से रिलेट करते हो ना कि तो आप उसके बारे में ज़्यादा अच्छे से बता सकते हो जिस चीज़ से आप गुजरे हो।
हम्म। कहाँ से गुजरे हो आप?
तो शायद उसी चीज़ से गुजरा हूँ जिस चीज़ की कहानियाँ लोगों को सुनाता हूँ, बताता हूँ।
हम्म।
तो बताऊँ क्या उसके बारे में?
हाँ हाँ बताओ ना, प्लीज शेयर करो।
तो ऐसा रहा कि मैं एक ही लड़की से के साथ शुरू से रहा हूँ, स्कूल टाइम से। पहली बार किसी पॉडकास्ट पे बता रहा हूँ, आज तक कभी नहीं बताया किसी को भी।
हाँ।
बहुत लोग सवाल पूछते हैं। स्कूल टाइम से एक ही लड़की के साथ रहा और एक ही ख्वाब था मेरा कि बस वो मुकम्मल हो जाए, और ज़्यादा ख्वाब थे नहीं ज़िंदगी में ना, क्योंकि घर से ओके हूँ, फैमिली वैमिली okay, well to do है, तो कभी ये नहीं रहा कि बहुत बड़े सपने रहे, क्योंकि सेटल था घर से सब कुछ। पर ऐसा लगा कि ये चीज़ हासिल करनी चाहिए, ये ऐसी चीज़ है जो ज़िंदगी में है नहीं। पर एक वक्त होता है आपको समझ में आता है कि आपकी अहमियत जो है वो किसी की ज़िंदगी में वैसी नहीं है जैसी आपकी ज़िंदगी में उनकी अहमियत है। तो जब ये आपको रियलाइज़ होता है, फिर आप अलग होते हो, फिर आप एक अलग इंसान बन जाते हो ना। आप मतलब कैसे बदलता है इंसान, मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं कि हंसता खेलता आदमी होता है, तो वो एक एक लाइन है सुनी थी कि लोग इश्क में पागल कैसे हो जाते हैं, देखो ऐसे हो जाते हैं।
सुनाओ।
तो ये होता है मोहब्बत का।
ओए होए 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 होए।
तो बस फिर अपनी ज़िंदगी शुरू हो गई। चाहता मैं इवेंट मैनेजर बनना था, इवेंट प्लानर, इवेंट प्लानिंग करूँगा, इवेंट मैनेजर्स करूँगा।
हम्म।
किस्मत देखो कहाँ ले आई।
और किस्मत मुझे लगता है बहुत बढ़िया जगह ले आई। आज भी आप ऐसे बहुत जिनके दिल टूटे हैं उनको कहीं ना कहीं शायरी मरहम का काम कर रही है।
हम्म।
मैंने कहीं पे कुछ लाइनें पढ़ी थी कि अगर शायरी ना होती तो क्या होता, आई थिंक प्यार अधूरा रह जाता।
हम्म। हाँ, ये बात है। मुझे लगता है कि ये वाले फेस को हैंडल करने के लिए पावर तो मिलती है पोइट्री से। आप अपनी फीलिंग्स को कहीं पे लिखते हो, निकाल देते हो ना अपने अंदर से, वो निकालना हो गया कि आपने निकाल दी अपनी फीलिंग्स अपने अंदर से, तो फ़र्क तो बहुत पड़ता है और सुनने वाले पे पड़ता है। बहुत सारे लोग हैं ना, जैसे आप और मेरे जैसे लोग हैं, हम तो बोल देते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो नहीं बोल पाते, तो उन्हें सुन के अच्छा लगता है सब बातें जो हम बोलते हैं। तो
अभी जो आपने फीलिंग की बात करी, जो देखो सबका प्रोस्पेक्ट्स बिल्कुल डिफरेंट है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ, सबका।
मुझे क्या लगता है, feelings is never be like ending process कि कभी मरती नहीं है, right?
कभी नहीं, कभी नहीं।
Feeling can be changed.
मर सकती है फीलिंग, मर सकती है, लेकिन अगर फीलिंग मर जाए ना तो फिर इंसान मर जाता है। मरती तो है फीलिंग, तब मरती है, लेकिन फीलिंग मर जाए तो फिर इंसान इंसान नहीं रहता। ये है फीलिंग का सीन।
तो भाई मुझे लगता है मतलब कुछ सुना दो यार बढ़िया सा, फिर से दोबारा से मैं यही पूछूंगा अब आपसे।
एक शेर, एक शेर था, एक शेर सलाह शेर लिखा था मैंने, इस शेर को नाम दिया था सलाह।
Okay.
सलाह दे रहा हूँ दुनिया को, ये शेर सलाह है कि कितने घुटने घिसे हैं मोहब्बत में याद रखना, खुद की नज़रों में कितनी बार गिरे याद रखना, याद रखना कि प्यार करने का सिला था वो, किसी पर मर मिटने की सज़ा मिली थी, वो आएगा एक दिन रास्ता बदल कर मिलने के लिए, उसे कहना ये रास्ता गलत है आगे से याद रखना।
क्या बात है भाई, गजब गजब गजब।
ये परम भाई सलाह है, आप तो शादीशुदा हो, जो लोग शादीशुदा नहीं है उनके लिए सलाह है कि बच के रहें मोहब्बत से। मोहब्बत, मोहब्बत पता है, मोहब्बत बदनाम है, मोहब्बत बहुत खूबसूरत चीज़ है।
आ, मोहब्बत बदनाम क्यों है और आज की मोहब्बत का सिनेरियो क्या है?
हम्म।
देखो मोहब्बत बदनाम इसलिए है क्योंकि जब भी किसी के साथ कोई चीज़ गलत होती है ना, जैसे किसी को किसी ने छोड़ा या किसी के साथ कुछ भी हुआ, तो उसका ब्लेम इंसान पे नहीं जाता, उसका ब्लेम जाता है मोहब्बत के ऊपर।
हम्म।
आप समझो इस चीज़ को, क्योंकि मोहब्बत ना मीडिएटर है, है ना मीडिएटर। मैंने आपके साथ धोखा करना है ना, तो मैं मोहब्बत का यूज़ करके कर रहा हूँ, तो मीडिएटर जो है वो बदनाम होता है, आदमी बदनाम नहीं होता।
हम्म।
फिर लोग मोहब्बत को बदनाम करते हैं। असल बात यह है, मोहब्बत बहुत खूबसूरत चीज़ है। अगर वो गलत इंसान से आप कर रहे हो तो वो मोहब्बत की, उसमें मोहब्बत की क्या खता है, आप बताओ मुझे, अगर वो इंसान गलत निकला तो।
यही रीजन है कि तुमने मतलब मोहब्बत को खराब इसलिए बोलते हैं कि तुमने मोहब्बत कर ली।
हाँ हाँ, कि करनी नहीं चाहिए थी, पर आप सही इंसान से करो ना, सही इंसान से करो ना।
मोहब्बत हाँ।
हमारे माँ बाप भी तो हैं, वो भी तो एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, अरेंज मैरिज के बाद ही सही, पर करते थे।
बिल्कुल।
देखो पूरी ज़िंदगी गुजार दी एक इंसान के साथ, ये मोहब्बत है, ये असली मोहब्बत है। मेरी आ, आ, मेरे पापा की डेथ हो गई थी आ, जब मैं ट्वेल्थ क्लास के ट्वेल्थ क्लास में था। मेरे ट्वेल्थ क्लास का फेयरवेल था मेरा, पेपर पेपर ऑलमोस्ट ओवर हो गया, पेपर ओवर होने से पहले फेयरवेल थी। बाईस तारीख का दिन था शायद, बाईस तारीख थी, और सुबह सुबह मेरे पापा को हार्ट अटैक आया और मेरे पापा की डेथ हो गई। क्या आज की डेट में अगर किसी के हस्बैंड की डेथ हो जाए या किसी की भी डेथ हो जाए, मुझे नहीं लगता कोई सिंगल रहने वाला है। जिस दिन मेरे पापा की डेथ हुई उसके बाद मैं मैं तो एक ही इंसान को रोल मॉडल मानता हूँ अपनी ज़िंदगी में, अपनी माँ को। मैं उनसे बड़ा किसी को नहीं मानता। उन्होंने क्या स्ट्रगल करे हैं, कैसे हमें पढ़ाया है, कैसे सब कुछ हैंडल करा है। और ये ये मोहब्बत है यार कि कोई इंसान चला गया है, है ना, और आप उसके बिना रह रहे हो, उसकी याद में रह रहे हो, उसको याद करते हो, उसको प्यार करते हो, ये है मोहब्बत। ये नहीं कि कल ब्रेकअप हुआ और आज पैचअप हो गया और कल फिर ब्रेकअप हो गया, ये ना मुझे बहुत चीप लगता है।
आज मोहब्बत के ना टुकड़े कर दिए इंसानों ने और उस टुकड़े में तीन तरीके से बांट दिया love sex aur dhko.
<laughs> परम भाई ये बड़ा एक्सपीरियंस है गुड़गांव से। love sex aur dhko, इसका थंबनेल बनाएंगे, love sex aur dhko.
सेक्स और धोखा हाँ इसको थंबनेल में डाल सकते हैं।
सही है, लेकिन आपकी बात आप आपको पता है यार, सारा ही पता, सबको ही पता है, सभी स्मार्ट है। ये सिनेरियो बड़ा गंदा है और ये जनरेशन को बहुत ख़राब करेगा आने वाले टाइम में।
तो भाई इतनी शेरो शायरी करते हो तो लड़कियां तो दीवानी रहती होंगी तुम्हारी हैं?
हाँ जी। कहाँ भाई, <laughs> ऐसे ही मतलब प्यार करते हैं लोग, अच्छा लगता है, ऐसा कुछ तो नहीं है कि दीवानी विवानी है। मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है कि नॉर्मल लुक्स का लड़का रुड़की शहर से निकला और इतना मुकाम हासिल कर लिया, मैं तो खुश हूँ। लोग मुझे सुनते हैं, बस मैं उसी में खुश रहता हूँ। मेरे को दीवाने विवाने ये सब कुछ नहीं चाहिए होता।
कोई अपना बेस्ट मोमेंट शेयर करो।
कि आप अगर कहीं जहाँ पे आप शोज़ करने जाते हो बताओ।
अरे ये सब दिल्ली का है ना अपना एक। अरे शो से अच्छा बताता हूँ आपको। दिल्ली में आ, मैं मैं दिल्ली मैं सबको पता है आप आप तो मुझे ज़्यादा टाइम से फॉलो नहीं करते।
हाँ।
जो मेरे पुराने फॉलोअर्स हैं वो जानते हैं कि मैं दिल्ली बहुत आता हूँ और दिल्ली से मेरे को अलग प्यार है मतलब दिल्ली का प्यार अलग है मेरे से। तो क्यों तो एक मैं एक बार दिल्ली आया तो मैंने स्टोरी लगाई थी। तो एक लड़की कश्मीर से ट्रैवल करके दिल्ली आई मेरे किसी फ्रेंड से बात करके और उस फ्रेंड ने मुझे बताया नहीं कि इसने मेरे से बात करी है उसने उसे प्लीज़ करके उससे बात करके दिल्ली आ गई और एक कैफ़े में मेरे दोस्त ने मेरे को बुलाया और मैं वहाँ बैठा और मेरा दोस्त नहीं आया, वो लड़की आ गई, वो मेरे सामने बैठ गई। अभी वो सुन रही होगी, पक्का हंड्रेड परसेंट वो सब कुछ सुनती है यार, उसको मेरा एक एक शेर याद है।
ओके।
मेरे सामने बैठ गई और मैं उसको ऐसे देख रहा हूँ। मुझे लगा यार ऐसे कोई आके बैठ गया, मुझे लगा शायद शायद किसी कोई फ़ैन वैन होगा कोई आ गया होगा तो मैंने उससे बोला, मैंने कहा एक्सक्यूज़ मी तो वो ना इतनी ओवर एक्साइटेड थी ना कि वो रोने लग गई मेरे को देख के। अब वो रोए और मैं उसको चुप करा रहा हूँ और सब मेरे को देख रहे हैं। मैंने कहा, यार आज पिटूँगा मैं। मैंने कहा, पता नहीं मैंने कुछ करा है या मुझे नहीं पता कि मैंने क्या करा है, ये रो रही है और मैं उसको चुप करा रहा हूँ। तो बहुत ज़्यादा रोने लगी। फिर मैंने उसको उठाया, मैं तो उसको बाहर लेकर, मतलब उठाया नहीं <laughs> उठाया नहीं, उसको उठाया।
अच्छा।
मैंने कहा बाहर चलते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा ब्रीथ करो, पानी वानी लेकर गया बॉटल। मैंने कहा पानी वानी पियो, ओके हो। She was so happy ना कि अ, मेरे ऊपर ना कर्ज दे दिया उसने, वो पता है, वो मुझे लगता है मेरे ऊपर कर्ज दे दिया।
हम्म।
मैं इतना ओवरवेलम, वो उसका तो पता नहीं, <laughs> मैं और ज़्यादा ओवरवेलम हो गया। मैंने कहा यार कोई मेरे लिए ऐसे कर सकता है तो फिर तो मुझे कितनी मेहनत करनी चाहिए अपने काम में।
हम्म।
तो ये ये ऐसा मोमेंट तो मेरे साथ कभी नहीं हुआ जैसा ये वाला मोमेंट हुआ ना, ऐसा फ़ैन मोमेंट कभी नहीं हुआ। हाँ एक लड़का मेरे एक शो में ना, वो भी पक्का देख रहा होगा, वो भी पक्का है। मेरा दिल्ली में शो हुआ था, बहुत टाइम बाद मैंने शो करा था। एक भाई हमारे राघव भाई हैं, वो भी शायरी करते हैं, बड़े भाई हैं मेरे, जैसे आप बड़े भाई हैं ना ऐसी वो भी हैं, वो शायरी करते हैं। उन्होंने और हमने एक शो प्लान करा था दिल्ली में, ओपन माइक था और भी लोग आए थे, काफ़ी सारे लोग थे, काफ़ी सारे पोइट्स थे हमारे साथ, बहुत अच्छे अच्छे पोइट्स थे, जिसमें से काफ़ी सारे लोगों को जानते हैं लोग, मैं नाम नहीं रिकॉल कर पा रहा सबके, काफ़ी सारे लोग थे। और ये साकेत के पास ही हुआ था शो।
ओके।
तो उसमें एक लड़का साढ़े तीन सौ किलोमीटर से ट्रैवल करके आया सिर्फ मेरे से मिलने के लिए। मतलब किसी के लिए नहीं होगी बड़ी बात, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल यार, होनी भी चाहिए।
मेरे लिए, मैं उस बंदे को बहुत प्यार दूंगा जो मेरे लिए साढ़े तीन सौ, क्योंकि मैं किसी के लिए साढ़े तीन सौ किलोमीटर ट्रैवल करके नहीं जाऊंगा। और अगर मैं जा रहा हूँ तो मैं ये समझ सकता हूँ कि मेरे लिए वो कितनी बड़ी बात है। तो वो मोमेंट तो बहुत क्रेजी था उस बंदे के साथ मेरा। फिर उसके बाद वो मेरे हर शो में आया है, हर शो में मिलता है मेरे को।
ओके।
अब वो ऐसा हो गया जैसे दोस्त हो मेरा, हर शो में मैं उसको ऐसे, सब बढ़िया, हाँ सब बढ़िया, हर शो में मिलता है मेरे को।
अरे ग्रेट ग्रेट। भाई दुनिया को तो इतना एंटरटेन कर ही रहे हो, अपने आप को कैसे एंटरटेन करते हो?
हम्म हम्म। भाई मैं मैं जैसे एंटरटेन करता हूँ अपने आप को, ऐसे कोई ना करे एंटरटेन अपने आप।
कैसे करते हो बताओ?
मैं पूरी पूरी रात बैठ के शायरों की शायरियाँ सुनता हूँ, अकेले बैठ के।
मज़ा आता है मुझे बड़ी।
किस किस सबसे ज़्यादा कौन पसंद है आपको?
मेरे गुरु हैं जॉन साहब, हज़रत जौन एलिया, पाकिस्तान के शायर हैं, थे इंडिया के ही, अमरोहा के थे, पर बाहर चले गए थे पाकिस्तान। दर्द अगर कोई समझा पाया है ना तो वो जॉन साहब समझा पाए और कोई नहीं समझा पाया।
तो कुछ उस दर्द में से कुछ निकाल के जनता तक पहुंचाओ।
और ये जॉन साहब का, जॉन साहब का कोई ऐसा शेर नहीं है जो आपको ना लगे।
हाँ।
जॉन जॉन साहब का एक टू लाइनर है, मुझे बड़ा पसंद है। जॉन साहब कहते हैं कि कौन इस कौन इस घर की रखवाली करे, बड़ा गहरा शेर है, ध्यान से सुनना।
हाँ हाँ प्लीज़।
कि तो जॉन साहब जॉन साहब का है कि कौन इस घर की रखवाली करे, हर दिन एक नई चीज़ टूट जाती है। शेर इतना गहरा है, इस शेर की गहराई इतनी है कि आप इसको समझेंगे ना तो इसके तल तक नहीं पहुंच पाएंगे आप।
<laughs>
जॉन साहब कह रहे हैं कि रिकवर तो मैं हो जाऊंगा, प्रॉब्लम नहीं है रिकवर होने में, बट जब भी मैं रिकवर करने की कोशिश करता हूँ ना, कोई एक ऐसी चीज़ है जो मुझे पीछे खींचती है तुम्हारी साइड से। तो कौन इस घर की रखवाली करेगा आप बताओ? हर दिन एक नई चीज़ कैसे रखवाली करेगा? पहरेदार उस घर की रखवाली कैसे करेगा जिस घर में हर दिन एक नई चीज़ टूट रही है? कैसे करेगा रखवाली उसकी?
बहुत गहराई है।
बहुत गहरा शेर है जॉन साहब ने जो शेर बोले हुए हैं। जॉन साहब का एक शेर है कि चारा साजों की चारा साजिशें, कह रहे हैं दर्द बदनाम तो नहीं होगा, कह रहे हैं हाँ दवा दो मुझे, हाँ दवा दो मुझे, मगर इतना बतला दो मुझे आराम तो नहीं होगा।
दबा दो मुझे। हाँ।
तो वो इंसान ना, वो दर्द की गहराई, जॉन साहब से अच्छा दर्द कोई नहीं लिखता। और जॉन साहब ने बहुत कुछ सिखाया। जॉन साहब की लाइनें सुन सुन के एक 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 बात है, लोग पूछते हैं, इसे आप सवाल पूछना कि कि दर्द क्या है।
मैं पूछ लेता हूँ दर्द क्या है?
हाँ हाँ, तो ज़िंदगी में तीन दर्द हैं बड़े, मर्द की ज़िंदगी में तो है ही। पहला ये कि हम उसके बगैर नहीं जी सकते, ये पहला है। दूसरा है कि उसको मालूम है कि हम उसके बगैर नहीं जी सकते, उसको मालूम है। और तीसरा ये है कि उसको मालूम है हम उसके बगैर नहीं जी सकते, वो फिर भी हमें उस हाल पे छोड़ देता है।
ओए होए क्या बात है।
ये ये है जो आदमी की ज़िंदगी को ना लूप में घुमा के रखते हैं, जो मोहब्बत में घुमा के रखते हैं, ये है।
फरेब से क्या याद आता है?
फरेब से याद आते हैं वो दोस्त जो बहुत बुरे वक्त में छोड़ के चले गए, वो दोस्त याद आते हैं फरेब शब्द सुनते ही।
तो उनके लिए कुछ लाइनें हो जाए।
गद्दार दोस्तों के लिए कोई ऐसे लोगों पे वक्त ही बर्बाद नहीं करना, छोड़ दिया मैंने, बहुत दोस्त छोड़े हैं मैंने, पैसे खा के भाग गए, धोखा दे के भाग गए, सबको छोड़ दिया मैंने। काफ़ी काफ़ी लोगों को छोड़ा है, वो, वो लोग भी मुझे सुनते देखते हैं। <laughs> वो भी सुन रहा होगा मेरे को, कोई बात नहीं, रख ले पैसे, पैसे रख ले, पैसे कोई मेरे से पैसे ले लेगा, मेरे मेरा नाम ले लेगा, मेरा टैलेंट ले लेगा, नहीं ले सकता, ले ले भाई, खुश रहे, पैसे, पैसे रख अपने पास, खुश रहे। मेरे को पता है देख रहे होंगे वो लोग पक्का, तो अपने पास रखो, खुश रहो। मैंने ये देखा है कि अगर कोई आपका नुकसान कर रहा है ना परम भाई, मॉनेटरी टर्म्स में या फिजिकल टर्म्स में, किसी भी चीज़ में, तो वो आपका फ़ायदा है लॉन्ग टर्म का।
कैसे?
आपको पता चल गया कि वो इंसान क्या है, तो इससे ज़्यादा है ना, लाख रुपए की चोट खाई, लाख रुपए की सीख मिली, फ़ायदा ही है ना।
अच्छा, ओके, इन that sense. अगर मैं एक इस पे एक सवाल आ गया कि अगर आज के युग में सबसे ज़्यादा मुश्किल है पहचानना तो वो क्या है?
हम्म हम्म
इंसान।
इंसान, सच बात है, सच्चा इंसान, क्योंकि दिखता तो हर कोई है,
हम्म,
है ना, अंदर से, बाहर से मुस्कुराता है शख्स, अंदर नहीं जानते कितने कांटों का मेला है। ये वाला, ये जो शक्ल से आदमी दिखता है ना, अंदर से नहीं है।
नहीं है।
आप भी मुस्कुरा रहे हो, क्या पता कि आप कौन सा गम छुपा रहे हो ना, है ना, मतलब पता नहीं ना इंसान को।
अरे <laughs> सही बात है यार, गम तो हर एक इंसान की जिंदगी का पार्ट है, डिपेंड करता है आप उसको ले किस तरीके से रहे हो।
हाँ, आप उसको अगर पॉजिटिव वे में ले रहे हो ना, तो वो आपको हेल्प करता है, मुझे लगता है। और मुझे ना डर लगता है एक बात से, पता, बहुत ज़्यादा जेन्युइन दिल से बता रहा हूँ ये वाली बात, पॉडकास्ट के लिए नहीं बोल रहा।
हम्म
मेरे को दिल से पता किस बात का डर लगता है, कोई एक दिन मेरी ज़िंदगी में ऐसा आएगा कि मैं मूव ऑन हो जाऊँगा उससे, और वो दिन बहुत ख़राब होगा मेरे लिए। और मैं इसी दिन की आस करता था पहले से कि मैं मूव ऑन हो जाऊँ, पर मैं जिस दिन मूव ऑन हो जाऊँगा ना प्रॉपर, कि मतलब एक परसेंट भी मेरे अंदर उसका कोई पार्ट नहीं रहेगा, उस दिन मैं रिग्रेट करूँगा कि मैंने ऐसा क्यों करा। आप समझ रहे हो ये चीज़ कितनी गलत है। अगर ये चीज़ हो जाएगी तो ना मैं लिख पाऊँगा, ना मैं उन चीज़ों को वैसे फील कर पाऊँगा।
हम्म।
ये जो ये जो ये जो जॉनर मिला है ना मुझे, ये गिफ्ट है।
अगर मैं पूछूं कि अ, दुनिया कैसे याद रखे आपको?
जैसे जॉन साहब को रखते हैं लोग यार, जैसे मैं जॉन साहब को याद करता हूँ। जॉन साहब का किस्सा बताता हूँ आपको।
हम्म।
जॉन साहब, आप तो नहीं जानते उनके बारे में ज़्यादा, बहुत बड़े बहुत बड़े शायर थे, हैं और रहेंगे। जॉन साहब का जो आखिरी मुशायरा था, उसमें जॉन साहब जिससे प्यार करते थे वो वो बैठी हुई थी। वो जॉन साहब का आखिरी मुशायरा था, उसके कुछ दिनों बाद वो मर गए थे।
ओके।
और वो आखिरी मुशायरा, वो वीडियो जब भी देखता हूँ ना तो ऐसा फील होता है कि यार ये तो बंदा क्रेजी है। मतलब मोहब्बत करनी है तो जॉन जैसी करनी है, वरना फिर मोहब्बत करने का कोई फ़ायदा नहीं है। जिसने सारी ज़िंदगी एक इंसान के लिए निकाल दी है ना, एक इंसान की तन्हाई में गुजार दी। और तन्हा जीना बहुत बड़ा टास्क है। लोग बोलते ही हैं हम तन्हा है, तन्हा कोई नहीं होता, सबके पास होते हैं मशूक। जो तन्हा सच में जीता है ना वो बहुत मुश्किल है।
हम्म।
तो वो जॉन साहब ने पार करा है फेस। मैं चाहता हूँ मैं वो उस फेस तक आऊँ, वहाँ तक तो जाऊँ, थोड़ा सा, थोड़ा तो आगे जाऊँ, अपनी साइड से तो कोशिश करूँ।
ओके। मोहब्बत की इतनी बात होगी, इतने किस्से आपने बताए, <clears throat> मोहब्बत के ऊपर चार लाइनें हो जाए। और सबसे पहले मुझे एक चीज़ बताओ, जब भी अभी देखो मेरे मुंह से निकला चार लाइनें, शायरी में यही क्यों होता है चार लाइनें, पाँच छह में क्या मतलब कुछ घट जाएगा?
<laughs> घटेगा कुछ नहीं बरम भाई, पर एक फ्रे एक एक फ्रेज सेट होता है ना।
हम्म।
आप पोइट्री, आपको राइमिंग करनी होती है पोइट्री में, आप या तो फोर लाइन करोगे या एट लाइन करोगे या सिक्स, मतलब ये ये सेट है, टू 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 का सेट है। पांच लाइन नहीं कर सकते आप, छह लाइन कर सकते हो आप, चार लाइन इसलिए बोला जाता है।
ओके।
ये जो बोलते हैं ना कि चार लाइनें चार लाइनें हो जाए, वो इसलिए बोला जाता है ये।
तो चलो सुना दो फिर चार लाइनें।
कुछ शेर सुना दूं
मोहब्बत के ऊपर सुना दो, प्यार के ऊपर।
प्यार के? अच्छा, तो आप प्यार पे क्यों सुनना चाहते हो आप तो?
यार जो आपकी शायरी है ना वो प्यार मोहब्बत के ही इर्द गिर्द है।
हाँ। हाँ, ये तो है।
जिस बंदे को नया नया प्यार हुआ होगा वो आपकी शायरी सुन के अपने स्टेटस पे, स्टोरी पे जरूर लगाएगा।
तो तो उन्हें दे दूं शायरी जो जो प्रपोज करना चाहते हैं उन्हें।
ये मैं आपसे पूछूंगा वैसे।
<laughs>
अभी तो आप कोई भी, आपकी कोई भी चार लाइनें जो आपको बड़ी खूबसूरत लगती हो।
हाँ, एक शेर है, अब आपने ये वाली बात छेड़ दी तो यही वाली बोल देता हूँ कि लोग बसते हैं समंदर से लेकिन हम तुम्हारी आंखों में डूबने को तैयार हैं। लोग समंदर से बसते हैं ना, लेकिन हम तुम्हारी आंखों की गहराई में डूबने को तैयार। लोग बसते हैं समंदर से लेकिन हम तुम्हारी आंखों में डूबने को तैयार हैं। किसको देखने की चाहत करे, तुमको देख लिया है एक बार। तुम्हारी जुल्फ़ों की गहराई है बहुत और हमको पसंद नहीं आता है किनारा। लोग कहते हैं चांद का टुकड़ा हो तुम, हम कहते हैं चांद टुकड़ा है तुम्हारा।
ओए होए, शानदार। और जो अभी इससे पहले आप बोल रहे थे, लेट्स एग्जांपल कोई लड़की को आपको प्रपोज करना पड़ जाए, ठीक है, शायरी अं- अंदाज में, शेरो शायरी अंदाज में, तो किस तरीके से प्रपोज प्रपोज करोगे?
हाँ। हाँ, शेर शे, शेर व शायरी के अंदाज में मैं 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 अगर वो अगर मैं बोलूँगा तो मैं एज अ उसको ही बता देता हूँ, ऐसे बोलूँगा।
लेट्स एग्जांपल मान लो ये वाली लड़की है।
हाँ, तो मैं ऐसे बोलूँगा हाँ, कि शायरी नहीं है, एक एक, एक वो बना देता हूँ, जैसे आपने बोल दिया तो बता देता हूँ, ये मैं कहूँगा, मैंने सोचा है कि
हाँ। हाँ। आंखों में आंखें डाल के।
आंखों में आंखें डाल। <laughs> ये मेरे लिए थोड़ा टास्क है क्योंकि मैं इस फील्ड से काफ़ी टाइम से गायब हूँ, <laughs> है ना, मैं दूसरी फील्ड में हूँ अभी, बट ये वाली फील्ड भी ऑब्वियसली कभी तो कभी तो करेंगे यार, हम थोड़ी सिंगल थोड़ी मरना है हमने, तो ये तो करना ही है।
हाँ। होगा। हाँ। हम्म, सही है।
तो उसको ही बोलता हूँ कि कि एक शाम आऊँगा तुम्हारे घर पे। अच्छा, आपको देख आ, नजरें आप, आप, आप पे जा रही है नजरें ना।
अरे मुझे नहीं देखना यार, ये लड़की है। हाँ।
तो एक शाम आऊँगा तुम्हारे घर पे, एक हाथ में एक गुलदस्ता लेकर, तुम्हें कहूँगा कि चलो मेरे साथ, रात को तन्हा बैठेंगे, कुछ बातें करेंगे, कुछ शायरी सुनाऊंगा, और मैं सारी रात तुमको ऐसे ही देखता रहूँगा और चांद चिल्लाता रहेगा, मैं चांद हूँ, मैं चांद हूँ, मैं चांद हूँ।
ओए होए होए, क्या बात है।
ये अच्छा
वैसे इस पॉडकास्ट के बाद मुझे लगता है काफी डीएम आ जाएंगे आपके पास में।
ऑलरेडी आते हैं डेली। बट
अच्छा, अभी तक का सबसे बेस्ट डीएम कौन सा लगा जिसको पढ़ के ऐसा लगा ओ भाई ये क्या आ गया?
अरे एक बेस्ट तो आते ही रहते हैं।
हम्म।
एक डीएम ना डेली आता है मेरे पास तीन साल से।
क्या बात कर रहे हो? रिप्लाई करते हो?
हम्म, और वो क्या क्या रिप्लाई करूंगा परम भाई, पर डेली मतलब डे वन टू उसने लिखा हुआ है ऐसे लिटरली ना, डे वन टू थ्री।
ओके बताओ। हाँ।
मैं उसको बोलना चाहूँगा कि बहुत सारा प्यार है उसे मेरी तरफ से, बट मैं मैं मुझे ना, मैं सच बताऊँ, मुझे समझ में नहीं आता कि मैं रिप्लाई करूँ क्या, इसलिए मैं करता ही नहीं हूँ। मैं क्या करूँ, मतलब समझ में नहीं आता ना, क्या करोगे आप फिर उस उन लोगों का आपसे और बात करने का मन करेगा ना, आप किसी को एक रिप्लाई कर दोगे तो फिर वो उम्मीद जगाऊं किसी में कि कोई मेरे से बात कर रहा है, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। तो मैं प्यार करता हूँ सबसे जो मेरे से प्यार करते हैं, बट रिप्लाई करना ये लोगों को समझना पड़ेगा कि ये बहुत मुश्किल है मेरे लिए, ये वाला टास्क।
भाई देखो, मैं इस चीज़ से ना रिलेट कर सकता हूँ। जब तक मैं आपको जानता नहीं था <clears throat> सिंपल सी बात है, आप किसी को क्यूरियोसिटी होती है कि आप जानो, और हम पॉडकास्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आर एन डी करना पड़ता है।
हाँ। हम्म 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 हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
मे बी शायद ये नई लाइनें हों आपके लिए, ठीक है, पर मुझे लगा कि मैं इसी अंदाज में आपको बताऊं।
हम्म हम्म। हम्म।
एक होता है, एक शायरी दी, सुनी, आपने बोला चलो बहुत बढ़िया।
हम्म। हम्म।
एक शायरी होती है कि भाई मतलब दिल को छू के पार पार कर गई, और जो आपके वर्ड्स हैं, जो भारीपन आपकी शायरी में, भाई साहब वो तो छाती पे लगती है कसम से।
हम्म। <laughs>
हाँ, तो ये जो टैलेंट है ना, मतलब इस टैलेंट को ना लोग बाग बहुत, इसीलिए बहुत प्यार कर रहे हैं आपको।
हाँ जी, क्योंकि वो उन्हें लगता है जो मैं बोलता हूँ उनको हिट होता है वो, है ना। और जब आपको कोई चीज़ फील होती है ना तो फिर आप, फिर वही है ना, सब कुछ अंदर ऐसे लगता है ना, जब कोई चीज़ ऐसे लगती है तो फिर आप हिट हो जाते हो। जैसे हम बहुत सारे आर्टिस्ट से कनेक्टेड रहते हैं इस वजह से, क्योंकि हमें उनका काम पसंद आता है।
करेक्ट।
हमें जॉन साहब इसलिए पसंद आते हैं क्योंकि हमें लगता है कि वो बहुत ही ऐसी मोहब्बत तो हम कर ही नहीं पाएंगे जैसी वो करते हैं, जो लाइनें वो बोल देते हैं। तो यही है शायरी का। जॉन साहब एक लाइन कहते हैं बड़ी अच्छी, ये जॉन साहब का सबसे खूबसूरत शेर है, बहुत सिंपल और कितने अच्छे तरीके से जॉन साहब ने कहा है कि, कि जो ना आने वाला था ना उससे हमें मतलब था।
सुनाओ ना।
कह रहे हैं वो जो ना आने वाला था ना उससे हमें मतलब था, आने वालों का क्या है, आते आते होंगे।
क्या बात है, सही बात है। <laughs> पब्लिक आजकल जो अपने पास है उसको लेकर संतुष्ट नहीं है, नहीं है या कल को जिसके बारे में सोचते आने वालों का क्या है, आते आते होंगे।
जो आने वालों का क्या है, आते हैं आते होंगे। तो यही है, तो ये है और सबकी लाइफ। और ये देखो कहीं कहीं भी रिलेट कर सकते हो आप इस शेर को, है ना।
हम्म, चलो आने वालों से पूछ लेते हैं कि आज तो सिंगल हो, ठीक है, कल को मिंगल भी होगे, है ना?
ये है। आ, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होगा यार।
तो जो जो लड़की आएगी लाइफ में उसको कुंडली देख के पसंद करोगे या शेरो शायरी देख के पसंद करोगे?
हाँ। <laughs> यहाँ मतलब शेरो शायरी से तो नहीं करूँगा, बट लड़की ना तो बहुत खूबसूरत चाहिए और ना बहुत फैशनेबल, ना बहुत जेंजी। लड़की बड़ी सिंपल चाहिए मेरे को, सिंपल लड़की हो और ऐसी लड़की हो जो मेरा ध्यान रखे, मैं उसका ध्यान रखूँ, बस यही तो है, और करना क्या है हमने, यही तो है प्यार।
करेक्ट। अभी शायरी, शेरो शायरी पे हम बात कर रहे थे, तो हम वर्ड्स की बात कर रहे थे, तो मुझे एक चीज़ और बताओ, जितने भी शायर बने हैं आज तक, वो कहीं ना कहीं मोहब्बत में इतने गुजर के बने हैं कि वो गुजर ही चुके हैं, ठीक है?
हाँ जी। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसा होना जरूरी होता है कि आपको पूरा डूबना पड़ता है सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो मुझे लग रहा है अभी आप ही बैठो मेरे सामने तो।
दो <laughs> नहीं ऐसा नहीं है, मुझे लगता है दो टाइप के राइटर्स होते हैं। एक राइटर्स होते हैं ना जो आपकी स्टोरी पे भी लिख देंगे, मतलब आपको उन्होंने आंक लिया अच्छे से कि आप ये इंसान हो, आपकी ये शख्सियत है, और फिर उन्होंने आपकी पर्सनैलिटी पे लिख दिया। एक होते हैं जो खुद पे जो गुजरी है, आप बीती जिसको बोलते हैं, वो लिखते हैं। मेरे को तो जो आप बीती लिखते हैं ना वो बड़ा क्रेजी लिखते हैं, क्योंकि वो एक एक चीज़ को ना बहुत अच्छे से पिरो सकते हैं। अब शायर देखो ना आप, आप मेरे को एक चीज़ बता दो अभी कोई भी, मैं वहीं से वहाँ से कोई शायरी निकल जाएगी, मतलब हंड्रेड परसेंट। आप बोल दो ये ये टीवी है, ये गिटार है, ये ज़मीन है, ये आसमान है, ये समंदर है, ये दरख्त है, ये रेत है, ये हवा है, ये बाजू है, ये कलम है, ये बाल है, ये सर है, नाक है, कहीं से भी निकाल देंगे शायरी।
हम्म।
तो वो जो निकालना है और <clears throat> एक फीलिंग को, फीलिंग तो ये है बट उसे किसी और चीज़ से रिलेट करवाया, बोला कुछ और लेकिन समझ में फीलिंग आई, वो बड़ा क्लासिक है। मैं तो खुला कहता हूँ, मैं मैं उससे प्यार करता हूँ आज भी, सुन रही होगी।
ओहो।
<laughs> मैं करता हूँ उससे आज भी प्यार यार, और ज़िंदगी भर करता रहूँगा, बिल्कुल करता रहूँगा।
तो वो क्या प्यार नहीं करती आज आपसे?
करती है यार, लेकिन उसकी अपनी मजबूरी रही होगी, उसका कुछ अपना रहा होगा, सब अपने रास्ते निकल जाते हैं।
तो चलो एक उन्हीं के लिए सुना दो फिर आज।
अरे उनके लिए तो सारे शेर हैं।
हाय हाय।
<laughs> एक शेर
चलो उन सारों में से कुछ निकाल के सुना दो। क्या क्या पता वो सुन ले।
उनके लिए एक शेर है कि तुम तुम जब आओगी,
वो यहाँ बैठी है।
जॉन जॉन साहब का शेर है, जॉन साहब का शेर हमेशा लगता है ये वाला शेर सुन के कि, कि तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे, मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं है, मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें, मेरे कमरे में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म,
अब कुछ नहीं है, उसके आने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं चाहता भी नहीं हूँ कि वो आए मेरी ज़िंदगी में, मैं चाहता हूँ कि वो जहाँ है जैसी है खुश रहे बस।
हम्म, मैंने आपके बहुत सारे शोज देखे जो आपने किए हैं अभी दिल्ली में भी आपने किया था ठीक है?
हम्म हाँ दिल्ली में तो शोज़ करता रहता हूँ,
भाई क्या भीड़ लगी रहती है यार हाँ?
चक्का जाम कर देंगे।
चक्का चक्का जाम रहता है भाई। वैसे तो जब भी हम शायरी की बात आते हैं तो जो पुराने अगर थोड़ा सा मतलब टाइम को पीछे लेके जाएं तो शायरी का होता था कि कोई दिक्कत नहीं शायरी चल रही है।
हाँ जी, आराम आराम से चल रही है अभी नहीं।
आराम आराम से सिप सिप लेके चलो भैया पेश करो।
हम्म
तो कुछ अपने कुछ शो के किस्से बताओ कुछ अगर आपको लगा हो कुछ कि हाँ भाई ये तो बहुत ही भयंकर था।
तो कॉलेज का नाम तो नहीं लूँगा बट नहीं नहीं <laughs> नहीं पहचान जाएगा नहीं, फैकल्टी अच्छा नहीं लगेगा, बड़े हैं इज्जत करनी चाहिए।
ले दो पहचान जाएगा। ओके।
मैं इज्जत ही करता हूँ सबकी, अपने बड़ों की। मैं एक कॉलेज में शो करने गया था, अराउंड पाँच साढ़े पाँच हज़ार लोगों का शो था।
हम्म।
तो मैं, मुझे ब, मुझे बड़ा बुरा लगा, मतलब ऐसा तो नहीं लगता, बट मैं, मैं रूम में गया तो फैकल्टी वगैरह आई, तो मेरा ना वहाँ पर जाना बहुत अनएक्सपेक्टेड था पहले तो, मेरा प्लान नहीं था, मेरा एंड मोमेंट पे प्लान बना। मेरा एक फ्रेंड है वो भी शो कर रहा था, तो उसने कहा कि करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, तो मैंने कहा चलो प्लान करते हैं फिर। तो लास्ट मोमेंट में प्लान हुआ, फैकल्टी को नहीं पता था कि मैं आने वाला हूँ, उन्हें मेरे बारे में नहीं पता था। तो उन्होंने काफ़ी गलत तरीके से बोला कि ऐसे किसी को भी ले आए हो आप, टीवी आर्टिस्ट वगैरह आ रहे हैं यहाँ पर परफॉर्म करने, आप किसी को सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को ले आए हो, कौन है हम जानते नहीं है। मैंने कहा, मैंने फील नहीं करा, मैंने कहा मैं परफॉर्म करने आया हूँ, मैं अपने लोगों को सुनाऊंगा और मैं चला जाऊँगा। मैं स्टेज पे चढ़ा और मैंने सिर्फ इतना बोला कि मेरा नाम है Mukul Sharma.
हम्म।
वो बैंग था, वो, वो मेरी भी आंखें खुली, मुझे भी नहीं इतना एक्सपेक्टेड था, जब मैं जेन्युइन बता रहा हूँ, मुझे भी नहीं एक्सपेक्टेड था, क्योंकि मैं, मैं कर, मैंने करे नहीं है इतने बड़े बड़े शोज़ कभी ज़्यादा, बहुत कम शोज़ करे हैं बड़े बड़े।
आग लग गई होगी भाई।
मैं खुद खुल गया। जब भी वो शो रैप अप हुआ ना, मैं स्टेज से उतर रहा था, लोग मेरे को बोल रहे थे आप वापस स्टेज पे जाओ, किसी और आर्टिस्ट को नहीं सुनेंगे, वापस आओ वापस आओ। दो शेर और बुलवाए, फिर भी नहीं जाने दिया, फिर बोला और सुनाओ। मैंने कहा देखो अब जो है जाने का, अब जाने का जो है वो वक्त हो गया है।
ज़्यादा हो रहा है अब। हाँ।
और जब मैं वापस आ रहा था ना, तो जो उस फैकल्टी की बेटी थी ना, वो मेरे साथ फ़ोटो खिंचवाने आई भीड़ में, और वो अपनी मम्मा के साथ आई जिसने मेरे बारे में बोला था। तो मैं बोलना तो बहुत कुछ चाहता था, पर मैंने कुछ नहीं बोला। मैंने उनकी तरफ देखा, मैंने ऐसे सिर्फ मुस्कुराया, मैं मैंने कहा कोई बात नहीं, बड़े हैं बोल देते हैं गुस्से में, ज़्यादा ज़्यादा बेहतर है।
I think कुछ बातें इशारों में ही हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है।
और ठीक है, बोल दिया होगा, बोल दिया होगा, मुझे बुरा लगा लेकिन उस दिन बहुत, पर मैंने निकाल लिया। <laughs> मतलब ऐसे निकालता हूँ मैं।
अभी क्या फ्यूचर प्लान क्या है?
गाने, गाने फ्यूचर है अभी।
ओके
अभी चार गाने ऑलरेडी बन चुके हैं मेरे, अ, तीन रिलीज़ कर चुका हूँ, चार मेरे पास बने हुए हैं, बैक टू बैक फेंकने हैं, और तीन चार कोलैबोरेशन आने वाले हैं बहुत अच्छे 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 गानों में पोइट्री आने वाली है मेरी। ये है प्लान। और पोइट्री तो कभी छोड़नी नहीं है, शायरी तो करनी है, शायरी तो कभी नहीं छोड़नी। अब प्लान है मेरा दुबई, अब मैंने शो मारना है दुबई, वो मेरा प्लान है।
ओके
और इस साल के एंड में एक शो दुबई होगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल भाई हमारी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं और जो आपके चाहने वाले हैं वो भी कि भाई जाए कहीं ना कहीं बम फोड़ के तो आए यार हैं?
हम्म। हाँ बिल्कुल भाई, hundred percent full power.
तो भाई <clears throat> मुझे तो बड़ा मज़ा आया पॉडकास्ट करने में ठीक है?
Same with me भाई,
मतलब ये शेर व शायरी वाला मेरा पहला पॉडकास्ट था ठीक है? और I think अगर आप लोगों को पसंद आया तो भाई के जाके देखना जो नहीं जानते या जो जानते भी हो तो जाके देखना पॉडकास्ट है। और लास्ट में आ, शायरी अंदाज में ही आप एक मैसेज या कुछ भी एक शेर जनता के लिए।
thank you so much. हम्म। मैं मैं एक सलाह देना चाहूँगा सबको कि शेर व शायरी तो सुनते ही रहते हैं मेरी, मैं एक सलाह देना चाहूँगा कि किसी मतलब किसी के साथ भी आप अगर प्यार में हो, मोहब्बत में, कहेंगे पूरे पॉडकास्ट में प्यार मोहब्बत की बातें चल रही हैं, पर हम इंसान हम इंसान ही प्यार मोहब्बत वाले हैं।
हाँ प्लीज़। हाँ तो हैवी पॉडकास्ट है हाँ।
आ, किसी को छोड़ देना, अगर कोई बहुत ज़्यादा जाना चाहे ना तो छोड़ देना, मत पकड़ के रखना। ज़्यादा पकड़ोगे तो बहुत मुसीबत होगी तुम्हें भी और उसे भी। तो कोई ज़्यादा हाथ छुड़ाना चाहे तो छोड़ देना और फिर अपने काम में लग जाना, और मोहब्बत करना कभी मत छोड़ना। ये तो है।
चलो थैंक यू मुकुल भाई thank you है ना?
बहुत अच्छा लगा भाई आपसे मिलके, और फिर दोबारा मिलेंगे। तब तक परम भाई का इंस्टाग्राम, परम भाई का यूट्यूब चैनल, जो भी मुझे देखने आए हैं, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, क्योंकि परम भाई बहुत ही अमेजिंग आदमी है और बहुत ही मज़ेदार आदमी है।
<laughs> चलो थैंक यू मेरी जान थैंक यू थैंक.
मज़ा आया भाई।